नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं धनु राशि वाले जातकों का मार्च 2024 कैसी रहेगी। हम आपको बताएंगे कि मार्च 2024 में धनु राशि वाले जातकों को किन जगहों में सावधानी रखनी है। दोस्तों, सबसे पहले बताएंगे कि आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपका प्रेम प्यार वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, व्यापार कैसा रहेगा, आपका जॉब कैसा रहेगा, धन की स्थिति कैसी रहेगी, देश विदेश से मार्च 2024 में लाभ होगा या फिर नहीं होगा, कौन-कौन जगह से आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और धनु राशि वाले जातकों की कुंडली में कौन से ग्रह कहाँ विराजमान हैं, आपको कौन से ग्रह कितने अच्छे परिणाम देने में सक्षम होंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सके। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। तो धनु राशि वाले जातकों की कुंडली में मेष राशि के साथ गुरु आपके फिफ्थ हाउस में विराजमान है, मीन राशि के साथ राहु आपके फोर्थ हाउस में विराजमान है, कुंभ राशि के साथ शनि, सूर्य, बुध आपके थर्ड हाउस में विराजमान है, मकर राशि के साथ मंगल, शुक्र आपके सेकंड हाउस में विराजमान है और टेंथ हाउस में कन्या राशि के साथ केतु विराजमान है। तो इस प्रकार ग्रहों की स्थितियां हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि धनु राशि वाले जातकों का स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो बता दें कि धनु राशि वाले जातकों का स्वास्थ्य एक नंबर का रहने वाला है मार्च 2024 में। यहाँ पर आपको स्वास्थ्य संबंधित कोई तकलीफ नहीं होगी। यहाँ पर आपका स्वास्थ्य बहुत ही अच्छा रहने वाला है। लेकिन धनु राशि वाले जातक एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा, आप अपने वाणी पर विशेष ध्यान दीजिएगा, क्योंकि आपकी वाणी यहाँ पर ख़राब भी हो सकती है, क्योंकि मंगल आपके सेकंड हाउस में विराजमान है। तो यहाँ पर अपने वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, अन्यथा आपकी वाणी से किसी को चोट भी पहुँच सकता है। और धनु राशि वाले जातक थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा, चोट चपेट से बचिएगा, क्योंकि यहाँ पर दुर्घटना घटित हो सकती है। तो आप गाड़ी वाहन जब चलाएं, सड़क पार करें, थोड़ा सा ध्यान से चलाइएगा, अन्यथा आप ही को परेशानी होगी।
उसके बाद बात की जाए आपका प्रेम प्यार कैसा रहेगा मार्च 2024 में, तो धनु राशि वाले जातकों का जो प्रेम प्यार है तो बहुत ही अच्छा रहने वाला है दोस्तों, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके फिफ्थ हाउस में विराजमान हैं और वो भी मेष राशि के साथ। तो यहाँ पर आपका प्रेम प्यार काफ़ी शानदार रहने वाला है। आप दोनों कहीं घूमने जा सकते हैं, यहाँ पर मिलने के भी योग काफ़ी अच्छे देखे जा रहे हैं। और पढ़ाई लिखाई की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पर आपकी पढ़ाई बहुत ही अच्छी रहेगी। आप यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फोकस करेंगे। जो स्टूडेंट हैं जो पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं तो यहाँ पर अपनी पढ़ाई को लेकर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव देखे जाएंगे। और यहाँ पर धनु राशि वाले जातकों के संतान योग भी देखे जा रहे हैं। अगर आप फैमिली प्लानिंग का सोच रहे हैं या फिर फैमिली प्लानिंग का प्लान बना रहे हैं तो बिल्कुल यहाँ पर अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। यहाँ पर संतान से जुड़ी कोई ना कोई खुशखबरी की प्राप्ति होगी, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके फिफ्थ हाउस में है। और अगर आपके पहले से ही कोई संतान है, संतान को लेकर परेशानी है, तो यहाँ पर यहाँ आपकी चिंता दूर होते हुए नजर आएगी। बात करते हैं कि धनु राशि वाले जातकों का वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा।
मार्च 2024 में धनु राशि वाले जातकों को अपने वैवाहिक जीवन को लेकर सतर्क हो जाइए। यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी है। सात मार्च से लेकर 26 मार्च तक बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो सकती है आपको अपने दाम्पत्य जीवन को लेकर। ये चीज़ें आप नोट कर लीजिएगा, अन्यथा आपको दिक्कत होगी। सात मार्च से 26 मार्च तक आप बहुत ही ज़्यादा सतर्क रहिएगा अपने वैवाहिक जीवन को लेकर। व्यापार की बात की जाए तो दोस्तों बता दें कि धनुराशि वाले जातकों का मार्च 2024 में आपका व्यापार सामान्य स्थिति में रहेगा, ना बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा ना ही बहुत ज़्यादा खराब रहेगा। और जॉब की बात की जाए तो यहाँ पर बता दें कि केतु आपके टेंथ हाउस में है कन्या राशि के साथ में, तो जॉब में आपका मन नहीं लगेगा, आपकी जो नौकरी है वो सामान्य स्थिति में रहेगी। धनु राशि वाले जातकों का व्यापार और जॉब दोनों ही मार्च के महीने में थोड़ा सा धीमी गति से रहेगा। लेकिन धनु राशि वाले जातकों को हम बता दें कि यहाँ पर आपको धन से जुड़े लाभ देखने को मिलेगा, धन की स्थिति अच्छी रहेगी। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके नाइन्थ हाउस में पड़ रही है, तो यहाँ पर भाग्य के द्वारा भाग्य के द्वारा आपको धन से लाभ देखने को मिलेगा, साथ ही विदेश से भी लाभ मिलेगा। और यहाँ पर धनु राशि वाले जातकों को विदेश जाने का अवसर की प्राप्ति भी होगी। अगर आप विदेश जाना चाहते हैं आप कहीं अपने जन्म स्थान से बाहर घूमने फिरने जाना चाहते हैं तो बिल्कुल जा सकते हैं। यहाँ पर योग देखे जा रहे हैं और अच्छी भी है। अगर आप विदेश में रहकर कोई काम कर रहे हैं तो आपको लाभ मिलेगा, या फिर आप विदेश से जुड़े कोई कार्य कर रहे हैं तब भी आपको लाभ होगा। उसके बाद बता दें कि यहाँ पर धनु राशि वाले जातकों की मनोकामना भी पूर्ण होते हुए नजर आएगी मार्च 2024 में, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि एलेवेंथ हाउस में पड़ रही है, तो यहाँ पर आपकी मनोकामना 100% पूर्ण होगी। पारिवारिक जीवन में थोड़ा सा वाद विवाद रहेगा। माता के साथ धनुराशि वाले जातकों का वाद विवाद बीच बीच में बनेगा। धनु राशि वाले जातक अगर सेल्स से जुड़े हैं, सेल्स मार्केटिंग का कार्य कर रहे हैं, तो आपको अपने मार्केटिंग में धीमी गति देखने को मिलेंगे। अगर आप क्रिएटिव फील्ड से भी जुड़े कार्य कर रहे हैं तो आपको वहाँ भी धीमी गति देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।